Hey guys, welcome back to my channel. So आज की वीडियो में हम लोग Fixed partitioning के बारे में पढ़ने वाले हैं। सो, पिछले वीडियो में हम लोगों ने Multiple partitioning को समझा था कि Multiple partitioning क्या होती है। सो, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप प्लेलिस्ट में चेक कर सकते हैं। सो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आपको समझा देती हूँ कि Fixed partitioning होती क्या है। इस स्कीम में क्या होगा कि हम मेन Memory को फिक्स साइज में डिवाइड कर देंगे और पार्टीशन कर देंगे। ये जो पार्टीशंस होंगे और डिविजन्स होंगी वो सेम साइज की भी हो सकती है और डिफरेंट साइज की भी हो सकती है। हर एक पार्टीशन एक सिंगल प्रोसेस को होल्ड करके रख सकती है। जितने ज़्यादा पार्टीशन हमने करे होंगे मेन Memory के, हम उतनी ज़्यादा प्रोसेस को Memory में लोड करवा सकते हैं। सारी Memory अवेलेबल होगी यूज़र के प्रोसेस के लिए, यानी यहाँ पे कोई Operating system नहीं होगा या फिर कोई ऐसा स्पेस नहीं होगा जो कि हम यूज़ नहीं करेंगे। जब एक प्रोसेस सिस्टम में आएगी और उसको Memory की ज़रूरत पड़ेगी तो Memory मैनेजर जो है वो उसको उस पार्टीशन में एलोकेट करेगा जहां उस प्रोसेस का साइज पार्टीशन में मैच करेगा। जब एक प्रोसेस Memory में लोड होगी तो वो सी पी यू के लिए कम्पीट कर सकती है। सी पी यू ऐसे ही सारे प्रोसेसेस को डिफरेंट पार्टीशन से लेते रहेगा और उनको एग्जीक्यूट करता रहेगा। जब एक प्रोसेस की एग्जीक्यूशन कंप्लीट हो जाएगी तो उसको पार्टीशन एलोकेट हो जाएगा और वो फ्री हो जाएगी। जो प्रोसेस जॉब क्यू में वेट कर रही है वो खाली पार्टीशन में लोड हो जाएगी और एग्जीक्यूट हो जाएगी। लेकिन फिक्स साइज Partitioning में एक और ड्रॉबैक है जो कि है हमारा इंटरनल फ्रेगमेंटेशन। यानी जब भी हम फिक्स साइज पॉलिसी को यूज़ कर रहे हैं तो हमें हमारा जो सिस्टम है उसको इंटरनल फ्रेगमेंटेशन से सफ़र करना पड़ सकता है। अब इंटरनल फ्रेगमेंटेशन का मतलब क्या है कि अगर हमारे पास फाइव के का पार्टीशन है और हमारी जो प्रोसेस है वो थ्री के की है तो हमें वो पूरी की पूरी एलोकेशन करनी पड़ेगी, टू के वेस्ट हो जाएगी और हम उस पार्टीशन को फिर से यूज़ भी नहीं कर पाएंगे। एक पार्टीशन में सिर्फ एक ही प्रोसेस होगी। सो, मेरे कहने का मतलब है कि अगर हमारी जो प्रोसेस है वो फाइव के की है, ठीक है, और हमारे पास जो ब्लॉक है वो सेवन के का है, ठीक है, सेवन के की Partitioning हुई हुई है, ठीक है, तो यहाँ पे क्या होगा कि हमारी जो प्रोसेस है वो फाइव के की यहाँ पे आ जाएगी, ठीक है, लेकिन जो टू के जो हमारे पास यहाँ पे बचा है वो क्या है, वो वेस्ट हो जाएगा और हम इसको दोबारा से यूज़ भी नहीं कर पाएंगे। तो इस चीज़ को बोलते हैं हम लोग इंटरनल फ्रेगमेंटेशन। तो जब भी हम लोग फिक्स्ड साइज Partitioning यूज़ करेंगे तो हमें क्या हो सकता है, इंटरनल फ्रेगमेंटेशन को सफ़र करना पड़ सकता है, क्योंकि यहाँ पे जो ये जो साइज़ है ये हमारा फिक्स है, हम इसको चेंज नहीं कर सकते। तो हमारा जो Operating system है वो क्या करता है, हमारी Memory को फिक्स साइज के ब्लॉक में डिवाइड कर देता है। अब ऐसा नहीं है जैसे कि ये मेरी मेन Memory है, ठीक है, तो मेन Memory में क्या होगा, ऐसा नहीं है कि जो ये ब्लॉक है वो हंड्रेड के का है और जो नेक्स्ट ब्लॉक है वो भी हंड्रेड के का होगा, ऐसा नहीं है। ये टू हंड्रेड के का भी हो सकता है, ये टू फिफ्टी का भी हो सकता है और ये थ्री हंड्रेड का भी हो सकता है। ऐसा नहीं है कि कोई एक हार्ड एंड फास्ट रूल है कि ये इतने का ही ब्लॉक होगा, कि थ्री हंड्रेड का ही होगा, थ्री फिफ्टी का नहीं हो सकता। ये जो साइज है वो अलग अलग हो सकता है, यानी डिफरेंट हो सकता है, लेकिन ये जो साइज है वो फिक्स्ड है, हम इसको चेंज नहीं कर सकते अपनी you know अपनी प्रोसेस के हिसाब से। जैसे कि अगर मेरी जो प्रोसेस है वो फिफ्टी के की है तो ऐसा नहीं हो सकता कि हम इसमें फिफ्टी के को यहाँ पे, अगर मैं यहाँ पे फिफ्टी को के को यहाँ पे स्टोर कर लेती हूँ तो यहाँ पे जो फिफ्टी के है वो वेस्ट हो जाएगी, हम इसको दोबारा से यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो इस तरह से इंटरनल फ्रेगमेंटेशन की प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है Fixed partitioning में। तो आपके पास बुक में कुछ इस तरह से टेबल दिया होगा जिसको हम लोग कहते हैं पी डी टी, यानी पार्टीशन डिस्क्रिप्शन टेबल। जो हमारा Memory मैनेजर होता है वो क्या करता है, इस टेबल को मेंटेन करके रखता है। तो इसको हम लोग क्या कहते हैं, पार्टीशन डिस्क्रिप्शन टेबल कहते हैं। इसमें हम मेन Memory के पार्टीशन से रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन रखते हैं, यानी कौन सा पार्टीशन कितने साइज का है, उसका बेस एड्रेस क्या है, और ये देखना कि वो जो पार्टीशन है वो बिजी है या फिर फ्री है। तो अगर मैं यहाँ पे बात करूँ कि पार्टीशन नंबर वन, तो पार्टीशन नंबर वन जो है, यानी ये अगर हम इसकी बात करें तो ये हमारा पार्टीशन नंबर वन है, क्योंकि ये जो पार्ट होता है ये हमारा Operating system का होता है और यहाँ पे हमारी सारी प्रोसेसेस आती हैं। तो हमारा ये जो पार्टीशन नंबर वन, ठीक है, वो है ज़ीरो के का, यानी जो उसका बेस एड्रेस है वो है ज़ीरो के और उसका जो साइज है वो कितने का है, टू हंड्रेड के का है। और ये जो स्टेटस है वो है कि वो पार्टीशन में अभी कोई प्रोसेस है या फिर वो खाली है, यानी वो बिजी है या फिर फ्री है। तो यहाँ पे हमने लिखा है बिजी। तो इसी तरह से हम नेक्स्ट पार्टीशन देखेंगे, पार्टीशन नंबर टू, ठीक है, जो भी हमारा नेक्स्ट पार्टीशन है उसका बेस एड्रेस है टू हंड्रेड के, ठीक है। और उसके बाद आता है हमारा पार्टीशन साइज, तो इसका पार्टीशन साइज है फोर हंड्रेड के और ये जो ब्लॉक है इसमें अभी भी कोई प्रोसेस नहीं है, यानी करंटली ये जो पार्टीशन है वो खाली है, इसमें कोई भी प्रोसेस एलोकेटेड नहीं है। इसमें हम क्या कर सकते हैं, अपने प्रोसेस को एलोकेट कर सकते हैं। तो इस तरह से हमारा जो Memory मैनेजर होता है वो क्या करता है, वो इस तरह से टेबल बना लेता है मेन Memory का कि मेन Memory में कितने पार्टीशंस हैं, ठीक है, उनका बेस एड्रेस क्या है, उनका पार्टीशन साइज क्या है, और जो भी पार्टीशन है वो खाली है यानी उसमें कोई प्रोसेस एलोकेटेड है या फिर वो बिजी है, कि उसमें कोई प्रोसेस है या फिर नहीं है। जब भी जॉब शेड्यूलर जॉब को सिलेक्ट करेगा तो वो Memory में लोड हो जाएगी। तो जो हमारा Memory मैनेजर है वो पी डी टी यानी पार्टीशन डिस्क्रिप्शन टेबल को देखेगा कि कौन सा पार्टीशन इस जॉब के लिए बेस्ट है। जब वो जॉब एलोकेट हो जाएगी तो उस पार्टीशन को स्टेटस बिजी हो जाएगा और वो एग्जीक्यूट हो जाएगी। फॉर एग्जांपल अगर मेरे को कोई प्रोसेस एग्जीक्यूट करनी है, फॉर एग्जांपल अगर मुझे ये वाली प्रोसेस एग्जीक्यूट करनी है, ठीक है, तो हम यहाँ पे देखेंगे कि कौन सा पार्टीशन खाली है। हम स्टार्टिंग से स्टार्ट करेंगे तो जो पार्टीशन वन है वो क्या है, वो बिजी है, वो खाली नहीं है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हमारा Memory मैनेजर आएगा सेकंड पार्टीशन पे, तो हम ये देखेंगे कि ये पार्टीशन खाली है, तो हाँ ये पार्टीशन खाली है। तो जो भी हमारी प्रोसेस है, जैसे कि ये वाली हमारी प्रोसेस है, तो ये वाली प्रोसेस इस पार्टीशन में आ जाएगी और जैसे ही ये पार्टीशन में आएगी तो यहाँ पे हमारा जो Memory मैनेजर है वो क्या करता रहता है, जैसे ही हमारी पार्टीशन में कोई प्रोसेस आती है और उसमें से कोई प्रोसेस जाती है, ठीक है, वो क्या करता है, साथ ही उसको अपडेट करता रहता है टेबल को। तो जैसे ही वो प्रोसेस इसमें आएगी तो यहाँ पे फ्री जो हमारा स्टेटस है इस सेकंड पार्टीशन का वो क्या हो जाएगा, बिजी हो जाएगा, ताकि हमारे Operating system को पता चले कि जो हमारा सेकंड पार्टीशन है उसमें कोई प्रोसेस आ गई है और वो एग्जीक्यूट हो रही है। अब आपके मन में एक और सवाल आ रहा होगा कि हमें कैसे पता चलेगा कि कौन सी प्रोसेस को कहाँ पे एलोकेट करना है, यानी हम कैसे डिसाइड करेंगे कि कोई भी प्रोसेस है, जैसे कि ये प्रोसेस है हमारी फाइव के की, तो मैं यहाँ पे जो ये फ्री ब्लॉक है, फ्री पार्टीशन है, मैं यहाँ पे डालूं या फिर मेरे पास और भी फ्री है तो जो हमारा फोर्थ पार्टीशन है वो भी फ्री है, मैं यहाँ पे उसको एलोकेट करूँ, तो ये हमें कैसे पता चलेगा। तो इसके लिए हमारे पास डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज हैं जो अब हम किसी भी अवेलेबल पार्टीशन में प्लेस कर सकते हैं जिसमें वो फिट हो जाए। हमारे पास कुछ पॉलिसीज हैं जिनके थ्रू हम ये देखेंगे कि हम अपने प्रोसेस को कौन से पार्टीशन में प्लेस करें। तो हमारे पास पॉलिसीज है first fit policy, best fit policy and worst fit policy. तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं फर्स्ट फिट पॉलिसी की। इसमें हम लोग क्या करेंगे, स्टार्टिंग से देखेंगे कि कौन सा पार्टीशन हमारे प्रोसेस के साइज से मैच कर रहा है और जो भी मिलेगा वहाँ पे हम अपने प्रोसेस को एलोकेट कर देंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैंने एक छोटा सा डायग्राम बनाया हुआ है, तो हमारे पास यहाँ पे डिफरेंट पार्टीशंस दिए गए हैं जो कि फ्री हैं, यानी फिफ्टी के फ्री है, हंड्रेड के फ्री है, टू हंड्रेड के फ्री है, एट्टी के फ्री है और फोर हंड्रेड के फ्री है।
तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, स्टार्टिंग से देखना स्टार्ट करेंगे। फॉर एग्जाम्पल अगर हमारी प्रोसेस है तो हमें जॉब रिक्वेस्ट आई है कि जो हमारी प्रोसेस है वो है हमारी वन सेवेंटी के की हमारी प्रोसेस है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे स्टार्टिंग से देखना स्टार्ट करेंगे कि हमारे प्रोसेस के जो साइज है उससे कौन सा ब्लॉक, कौन सा पार्टीशन जो है वो मैच कर रहा है। जो भी पार्टीशन उससे मैच करेगा हम वहाँ पे उसको एलोकेट कर देंगे। तो यहाँ पे क्या है, हम यहाँ पे देखेंगे फिफ्टी के, तो फिफ्टी के बहुत ही कम साइज है, इसमें हमारी वन सेवेंटी के जो प्रोसेस है वो नहीं आ सकती, हंड्रेड के में भी नहीं आ सकती। हम क्या करेंगे, टू हंड्रेड के में इसको एलोकेट कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने लिख दी वन सेवेंटी के, तो ये वन सेवेंटी के हमारी जो पार्टीशन है टू हंड्रेड के उसमें आ जाएगी और जो थर्टी के है, ठीक है, वो बच जाएगी और वो इंटरनल फ्रेगमेंटेशन जैसा होता है वैसे हो जाएगा और वो वेस्ट हो जाएगी। तो यहाँ पे थर्टी के हमारी वेस्ट हो रही है। तो ये है हमारी फर्स्ट फिट पॉलिसी, जिसमें हम स्टार्टिंग से देखेंगे अपने पार्टीशंस को, जो भी हमारे प्रोसेस के साइज से मैच करेगा पार्टीशन हम उसको वहीं पे भी डाल देंगे। अब नेक्स्ट आता है हमारे पास best fit policy. So best fit policy में क्या होगा, जो हमारा Memory मैनेजर है वो क्या करेगा, वो हमारे जो प्रोसेस है, जो भी हमारी रिक्वेस्ट आई है, फॉर एग्जांपल यहाँ पे हमारे जो जॉब की रिक्वेस्ट आई है, प्रोसेस की जॉब प्रोसेस की जो रिक्वेस्ट है वो है सेवेंटी फाइव के की, ठीक है, ये हमारे पास सेवेंटी फाइव के की रिक्वेस्ट आई है। तो यहाँ पे हमारा जो Memory मैनेजर है वो क्या करेगा, बेस्ट चूज करेगा। वो स्टार्टिंग से देखना स्टार्ट करेगा कि कौन सी जो हमारी पार्टीशन है वो सेवेंटी फाइव के को बेस्ट फिट होगी, ठीक है, कौन सी पार्टीशन में सेवेंटी फाइव के हमारा बेस्ट फिट होगा। तो वो यहाँ से देखना स्टार्ट करेगा, उसको दे, वो देखेगा फिफ्टी के। अब फिफ्टी के का साइज तो बहुत ज़्यादा कम है, अब हंड्रेड के भी है, हंड्रेड के का साइज बहुत ज़्यादा है, क्योंकि हंड्रेड के में अब अगर हम सेवेंटी फाइव के अगर हम यहाँ पे हम स्टोर कर देंगे तो ट्वेंटी फाइव के वेस्ट भी तो होंगी। और यहाँ पे भी ऐसा ही है, टू हंड्रेड के में क्या होगा, बहुत सारी जो हमारा Memory का पार्ट है वो वेस्ट हो जाएगा। तो फिर वो आएगा एटी के। अब एटी के में क्या है, यहाँ पे हमारा जो फाइव के है वही वेस्ट हो रहा है और फोर हंड्रेड के में तो बहुत ज़्यादा वेस्ट हो रहा है। तो हम क्या करेंगे, अपनी जो प्रोसेस है उसको यहाँ पे एलोकेट कर देंगे और जो जो फाइव के है वो वेस्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या है, हम अपनी प्रोसेस के लिए जो भी हमारी जॉब रिक्वेस्ट आई है उसके हिसाब से हम अपनी Memory में बेस्ट बेस्ट पार्टीशन ढूंढेंगे जिसमें हमारी जो प्रोसेस है वो बेस्ट फिट होती हो। तो ये है हमारी बेस्ट फिट पॉलिसी।
आप इसको इस तरह भी से भी समझ सकते हो कि जो भी हमारी जॉब रिक्वेस्ट आई है, जैसे कि सेवेंटी फाइव के है हमारी जॉब रिक्वेस्ट, तो इस रिक्वेस्ट के हिसाब से हमारा जो भी पार्टीशन इसके सबसे क्लोज होगा हम इसमें इसको एलोकेट कर देंगे। जैसे एटी के इसके सबसे ज़्यादा क्लोज था तो हमने एटी के पार्टीशन में ये प्रोसेस जो है वो एलोकेट कर दी। तो नेक्स्ट है हमारे पास वर्स्ट फिट पॉलिसी। अब वर्स्ट फिट पॉलिसी में क्या होता है, हमारा Memory management क्या करता है, वो किसी भी प्रोसेस के लिए सबसे लार्जेस्ट साइज को पिक करेगा, चाहे वो जितने मर्जी साइज की हो, उसमें प्रोसेस को एलोकेट कर देगा। फॉर एग्जाम्पल, अगर हमारे पास जॉब रिक्वेस्ट आई है, वर्स्ट फिट पॉलिसी की हम लोग बात कर रहे हैं, अगर हमारे पास जॉब रिक्वेस्ट आई है प्रोसेस की वन ट्वेंटी के, तो यहाँ पे क्या होगा, हमारा जो Memory मैनेजर है वो सबसे बड़े ब्लॉक को सिलेक्ट करेगा। तो हमारे पास सबसे बड़ा ब्लॉक क्या है, वो फोर हंड्रेड के है। तो यहाँ पे ये सबसे बड़े ब्लॉक में क्या करेगा, हमारी प्रोसेस को स्टोर कर देगा और इसमें जितनी भी हमारा स्पेस है वो वेस्ट हो जाएगा। तो ये तो हम इसको यूज़ नहीं करते हैं वर्स्ट फिट पॉलिसी को, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, टू एटी के हमारा वेस्ट हो रहा है, इतना सारा स्पेस हमारा वेस्ट हो रहा है। तो हम क्या करते हैं, बेस्ट फिट पॉलिसी को ही हम यूज़ करते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, हमें लेस इंटरनल फ्रेगमेंटेशन की प्रॉब्लम होती है, यानी लेस जो है हमारा स्पेस वेस्ट होता है, क्योंकि अब इतनी सी स्पेस में हम कोई और प्रोसेस तो यूज़ नहीं कर सकते, कोई और प्रोसेस एलोकेट नहीं कर सकते, क्योंकि एक पार्टीशन क्या है, एक ही पार्ट एक पार्टीशन एक ही प्रोसेस को होल्ड करके रख सकता है, वो एक से ज़्यादा प्रोसेस को होल्ड करके नहीं रख सकता है। सो ये है हमारी first fit policy, best fit policy and worst fit policy. So आज की वीडियो के लिए इतना ही, because काफ़ी लॉन्ग हो गई है एंड I hope आपको ये आ, सारा समझ आया होगा कि फिक्स्ड पार्टीशन में किस तरह से होता है और इसकी फर्स्ट, बेस्ट और वर्स्ट फिट पॉलिसी किस तरह से काम करती है। सो, अगर आपके लिए वीडियो यूजफुल रही हो तो मेक श्योर आपने अपने चैनल को सब्सक्राइब कर लिया, साथ ही अपने बेल आइकन को भी प्रेस कर लिया ताकि आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें। Thank you guys, thanks for watching.